नमस्कार दोस्तों, Bharat Homeopathy के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आप मुझे ऐसे देखकर थोड़ा अचरज में होंगे, थोड़ा कंफ्यूज होंगे कि मैं आज ऐसे क्यों बैठा हूं। तो मैं आपको बता दूं, आज की वीडियो किडनी पेशेंट्स के लिए बहुत खास रहने वाली है। इस तरीके से मैं क्यों बैठा हूं ये भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, तो बने रहे हमारी वीडियो में। तो आप मेरे साइड में sauna bath देख रहे हैं। अगर आप एक किडनी पेशेंट हैं तो ये sauna bath आपके creatinine लेवल को कम करने में आपकी बहुत ज़्यादा मदद करेगा। अब ये आपकी मदद कैसे करेगा, तो इसको समझने के लिए आपको ये समझना होगा कि sweating आपके creatinine लेवल को कम कर सकती है। आपको ये समझना होगा कि आपकी बॉडी से जो भी toxins होते हैं, waste materials होते हैं, वो sweating के थ्रू भी बाहर आ सकते हैं। अब आपको इतना पता है कि आपकी बॉडी से जो भी toxins हैं और waste materials हैं वो तीन तरीके से बाहर निकल सकते हैं। पहला तरीका आपको पता है urine, सेकंड तरीका होता है आपका stool पास करना, थर्ड तरीका होता है आपका sweating. तो sweating की अगर हम बात करें तो sweating आपकी बॉडी से salt को बाहर निकालती है, सेकंड आपकी बॉडी में जो भी एक्सेस water होता है उसको बाहर निकालती है, थर्ड urea को बाहर निकालती है और फोर्थ है creatinine को भी बाहर निकालती है। तो जब भी आप sweating करते हैं या आपको जब भी पसीना आता है तो आपकी बॉडी में इन toxins की अमाउंट खुद ब खुद कम हो जाती है, ये बॉडी से बाहर निकलने लगते हैं। लेकिन अगर आप एक किडनी पेशेंट हैं तो ना तो आप रनिंग कर सकते हैं, ना ही आप वॉकिंग कर सकते हैं एक लंबे टाइम के लिए, ना ही आप exercise कर सकते हैं और ना ही आप साइकिलिंग कर सकते हैं, क्योंकि जब भी आप ये सारी एक्टिविटीज़ करते हैं तो आपकी बॉडी में मसल होती है और जब भी आपकी मसल्स की एक्टिविटी होती है तो आपकी बॉडी को रिक्वायरमेंट होती है एनर्जी की, और जब आपकी बॉडी को रिक्वायरमेंट होती है एनर्जी की तो उस टाइम आपकी बॉडी क्या करती है, creatinine को एनर्जी में कन्वर्ट करती है। और जब आपकी बॉडी creatinine को एनर्जी में कन्वर्ट कर रही होती है तो एक waste material निकलता है जिसे कहते हैं creatinine, और ये आपकी बॉडी में स्टोर होने लग जाता है क्योंकि आपकी किडनी ऑलरेडी डैमेज है, वो उस अमाउंट में creatinine को बॉडी से बाहर नहीं निकाल पा रही जिस अमाउंट में उसका फॉर्मेशन हो रहा है। तो ऐसे में आपका creatinine लेवल बढ़ने लग जाता है। तो आपको इस बात का खास ध्यान रखना है कि आपको ऐसी एक्टिविटीज़ नहीं करनी जिससे आपकी बॉडी में creatinine लेवल बढ़े। आपको क्योंकि creatinine लेवल को तो कम करना है। तो अब आपको ये तो समझ आ गया होगा कि आप sweating के थ्रू creatinine लेवल कम कर सकते हैं, लेकिन आपको physical activity नहीं करनी। तो ऐसे में ये sauna bath आपको विदाउट physical activity sweating करवाने में काफ़ी मदद करता है। अब ये मदद कैसे करता है तो इसको आपको समझना होगा कि आपको ये ऑनलाइन अमेजन डॉट कॉम से या फ्लिपकार्ट डॉट कॉम से ईजिली मिल जाएगा। इसकी प्राइस रेंज की बात करें तो ये 4000 से 6000 की रेंज में आपको ईजिली मिल जाएगा और ये आपको डेली बेसिस पर यूज़ करना है। तो अगर आप एक किडनी पेशेंट हैं तो आप इसकी डे की कॉस्ट लगाएंगे तो काफ़ी कम हो जाएगी आपके लिए, क्योंकि आप जब dialysis करवाते हैं या आप मेडिकल ट्रीटमेंट ले रहे होते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा खर्चा करना पड़ता है। तो ऐसे में ये आपके लिए बहुत ही सस्ता और टिकाऊ ऑप्शन रहेगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आप इसके कुकर में थोड़ा सा पानी डालेंगे और इलेक्ट्रिसिटी की हेल्प से इसका स्विच ऑन करके आप इसमें भाप छोड़ेंगे। अब ये भाप आपके इस कंटेनर में जाएगी जिसके अंदर आप बैठे होंगे, जो मैंने वीडियो की शुरुआत में मैंने आपको बैठकर दिखाया था। आपको ये कैप भी अपने सर पर रखनी है। आप मोबाइल भी यूज़ कर सकते हैं, इवन जो जिप है इसमें आप बैठकर मोबाइल भी यूज़ कर सकते हैं, न्यूज़पेपर पढ़ सकते हैं, क्योंकि आपको ये एक्टिविटी कम से कम दो से तीन घंटे करनी है, कम से कम डेढ़ या दो घंटे तो करनी ही करनी है डेली बेसिस पर। इससे क्या होगा, आपकी बॉडी में जो भी toxins हैं, salt है, जब आपकी बॉडी से salt की अमाउंट कम होगी तो आपकी जो हाई blood pressure की प्रॉब्लम बनी रहती है वो कम होगी। अगर आपको हाई blood pressure की प्रॉब्लम नहीं रहती तो आप थोड़ा सा नमक का इंटेक बढ़ा दें, क्योंकि जब भी आपका पसीना बाहर निकलता है तो उसमें नमक की अमाउंट भी काफ़ी अच्छे अमाउंट में बॉडी से बाहर निकल जाती है। तो ऐसे में आपको अपनी डाइट में नमक को बढ़ाना होगा, लेकिन मोस्टली किडनी पेशेंट्स में हाई blood pressure की समस्या रहती है, तो ऐसे में ये आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रहने वाला है, क्योंकि ये आपके blood pressure को भी नॉर्मल करेगा और जब आपका blood pressure नॉर्मल रहेगा तो आपकी किडनी का एक्स्ट्रा डैमेज नहीं होगा, जो आपका डैमेज है वो वहीं रुक जाएगा किडनी का। अगर आपका blood pressure हाई रहता है तो वो डैमेज डे बाय डे बढ़ता रहता है, तो एक तरीके से ये आपके उसमें मदद कर रहा है। वहीं ये आपकी बॉडी में से creatinine और urea को बाहर निकाल रहा है। urea की बात करें तो जो भी urea आपके urine के थ्रू बॉडी से बाहर निकलता है, पसीने के थ्रू आप उसके 50 टाइम्स ज़्यादा urea को बाहर निकाल सकते हैं। और creatinine भी आपकी बॉडी से पसीने की मदद से काफ़ी अच्छी अमाउंट में तो नहीं कह सकते हम कि बाहर निकलता है, लेकिन एक माइनर सी अमाउंट में बाहर निकलता है। अब आप जब डेली बेसिस पर इस एक्टिविटी को करेंगे तो ये छोटी-छोटी सी अमाउंट आपको एक बड़े विजिबल रिजल्ट में दिखेगी। अगर आप एक dialysis पेशेंट हैं तो ये sauna bath आपके dialysis को भी कम करवा सकता है। अगर आप वीक में तीन बार dialysis ले रहे हैं या दो बार dialysis ले रहे हैं तो ये आपके उस टाइम को कम कर सकता है। हो सकता है अगर आप वीक में तीन बार dialysis ले रहे हैं तो ये आपके dialysis के टाइम ड्यूरेशन को दो बार कर दे या एक बार कर दे। क्यों? क्योंकि जब आप इसे डेली बेसिस पर करेंगे तो ये भी आपकी बॉडी में dialysis मशीन की तरह काम कर रहा है, ये भी आपकी बॉडी से urea और creatinine को बाहर निकाल रहा है। वहीं जब आप dialysis करवाते हैं तो क्या होता है, आपकी बॉडी से प्रोटीन भी बाहर निकलता है, विटामिन्स भी बाहर निकलते हैं, मिनरल्स भी निकलते हैं, वहीं creatinine urea भी बाहर निकलते हैं। लेकिन आपकी बॉडी को इन तीन चीज़ों की जिनकी ज़रूरत होती है, प्रोटीन की, मिनरल्स की और विटामिन्स की, ये भी बॉडी से बाहर निकलते हैं। वहीं जब आप sweating करते हैं तो आपकी बॉडी में मिनरल्स की कमी नहीं होती, प्रोटीन की कमी नहीं होती और विटामिन्स की कमी नहीं होती। तो ऐसे में ये sauna bath आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहने वाला है। वहीं अब आप ये समझिए कि जब भी आप साइकिलिंग करते हैं या exercise करते हैं तो आपको वीकनेस भी आती है, लेकिन जब आप sauna bath लेते हैं तो आपको ना तो वीकनेस आती है और विदाउट वीकनेस ये आपके creatinine को और urea लेवल को कम करता है, नॉर्मल रेंज में लाता है। जब भी आप sweating करते हैं तो आप हेल्दी भी महसूस करते हैं क्योंकि आपको कोई वीकनेस नहीं हो रही, आपकी बॉडी से जो भी toxins हैं वो बॉडी से बाहर निकल रहे हैं।
तो अगर आप एक किडनी पेशेंट हैं तो मैं आपको सबसे पहले ये क्लियर कर दूं, ये एक ऑप्शन है dialysis की तरह, ये एक ट्रीटमेंट नहीं है। अगर आप इसको एक ट्रीटमेंट की तरह ले रहे हैं तो आप यहाँ गलत हैं, आप इसको ट्रीटमेंट ना समझें। ट्रीटमेंट के लिए आपको कोई ना कोई मेडिकल थेरेपी को चूज़ करना होगा, चाहे आप एलोपैथी ट्रीटमेंट चूज़ करें, होम्योपैथी ट्रीटमेंट चूज़ करें या आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट चूज़ करें। मैं अगर अपनी रेफरेंस दूं तो हम होम्योपैथी ट्रीटमेंट को प्रेफर करते हैं, क्योंकि Bharat Homeopathy में जो भी पेशेंट्स आए हैं किडनी के, उनमें से ऑलमोस्ट 90% पेशेंट्स हैं जिनका creatinine लेवल कम हुआ है, उनकी डाइट में कुछ चेंजेस किए गए हैं, उनकी लाइफस्टाइल में कुछ चेंजेस किए गए हैं और उन्होंने जो भी दवाइयाँ यहाँ से दी गई हैं उन्हें टाइम पर लिया है और डॉक्टर पर भरोसा करा है, और इस तरीके से उनका creatinine लेवल भी कम हुआ है और उनकी किडनी में भी हल्की सी रिकवरी देखने को मिली है। तो अगर आप एक किडनी पेशेंट हैं और आप Bharat Homeopathy से ट्रीटमेंट लेना चाहते हैं तो आप नीचे दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं और Bharat Homeopathy के डॉक्टर्स की टीम के साथ बात कर सकते हैं, उनसे कंसल्टेशन ले सकते हैं। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो समझ आई होगी। अगर आपको अब भी वीडियो से रिलेटेड कोई कंफ्यूजन है तो आप कमेंट के थ्रू अपना सवाल हमसे पूछ सकते हैं, या फिर आप एक किडनी पेशेंट हैं तो आप नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में जाकर अपनी समस्या भी हमें बता सकते हैं, अपना कॉन्टैक्ट नंबर भी दे सकते हैं, या आप नीचे दिए गए नंबर पर अपनी रिपोर्ट्स व्हाट्सएप कर सकते हैं। हमारी डॉक्टर्स की टीम खुद आपसे कॉन्टैक्ट कर लेगी।